क्या हो अगर मैं तुम्हें कहूँ कि वन पीस के राइटर एचरो ओडा ने हमें बहुत पहले ही वन पीस के एंडिंग को लेकर बहुत सारे हिंट दे दिए थे तो दरअसल होता क्या, जब भी वन पीस का कोई आर्क एंड होता है या फिर स्टार्ट होता है तो ओडा सेंसे कोई ना कोई नया मैसेज देते हैं अपने फैंस को और उसको लेकर के बहुत सारी चीजें वन पीस कम्युनिटी में चलती रहती हैं। एंड यहाँ पर वो वन पीस के एंडिंग के बारे में भी बात करते हुए नजर आए, कई बार आने वाले आर्क के बारे में बात करते हुए नजर आए, कई बार फोर एम्पायर से लेकर बहुत सारी चीजों को लेकर के बात करते हुए नजर आए हैं। एंड मैं बहुत टाइम से सोच रहा था कि क्यों ना यार एक वीडियो ऐसा बनाया जाए जहां पर इन सब चीजों को एक साथ लपेटा जाए। और देखो इस वीडियो के अंदर हम वन पीस के एंडिंग को लेकर के ओडा सेंसेई ने जो कुछ भी रिवील किया है उसके बारे में बात करेंगे। और अगर तुम सब डिमांड करते हो comment बॉक्स में तो मैं इसका पार्ट टू लेकर के सामने आऊंगा और ओडा सेंसेई के और भी मैसेजेस के बारे में बात करूंगा। सबसे पहला मैसेज जो सामने निकल करके आता है ओडा सेंसेई का, वो आया था ईस्ट ब्लू सागा के एंड में। एंड वहां पर ओडा सेंसेई सामने आकर के कहते हैं the whole world will turn upside down in final arc. और ये वाला चीज हमें आगे जाकर के वन पीस के मांगा और एनिमे में भी दिखाया जाता है। बार बार ये कहा गया है कि जिस दिन वन पीस रिवील होगा ये दुनिया पलट जाएगी। नेक्स्ट मैसेज जो ओडा सेंसेई ने एंडिंग को लेके हमें हिंट दिया था वो था एनिस लॉबी आर्क में। बहुत सारे लोग वन पीस की स्टोरी को लेके क्रिटिसाइज कर रहे थे और ये एक तरीके से ओडा सेंसेई ने उन लोगों को जवाब के तौर पे दिया था, प्लस उसमें एक चीज रिवील भी किया था। मुझे उन लोगों में जरा भी दिलचस्पी नहीं है जो वन पीस की स्टोरी को कंप्लेन करते हैं क्योंकि उन्हें स्टोरी पसंद नहीं है। लेकिन मैं उन सबको कहना चाहता हूं कि जिस दिन वन पीस का फाइनल आर्क लिखा जाएगा ये उन सबको चौंका देगा, बिकॉज मुझे पता है जिस दिन ये फाइनल आर्क होगा ना उस दिन बाकी सारे एनिमे मांगा अंडररेटेड रह जाएंगे, सिवाय कुछ को छोड़ के like Bleach, Boruto and Hunter Hunter. खैर थर्ड मैसेज की तरफ चलते जो कि सामने निकल करके आया था थ्रिलर बार्क आर्क के अंदर, जहां पर यह बताया जाता है कि in the final scene of the story a pirate with an eye patch will appear. ये मुझे जहां तक लगता है ये कौन होगा मुझे भी नहीं पता, पर इसको लेकर के बहुत पहले यार बातचीत चलती है कि कोई आई पैच वाला पायरेट आएगा और इसी के साथ वन पीस का स्टोरी एंड हो जाएगा। वैसे इस चीज को लेकर ओडा सेंसेई क्या हिंट देना चाहते थे, क्या जो वन पीस है वो एक्चुअली में जॉय बॉय का भी नहीं है, क्या उससे भी पहले कोई पायरेट रहा करता था? ऐसे यार बहुत सारे थ्योरीज तो बनते हैं। वैसे मैं ये आई पैच वाले के ऊपर एक वीडियो बनाना चाहूंगा, तुम सबका क्या कहना है इस पे comment करो, मैं उसका रिप्लाई देने का ट्राई करूंगा। आगे बढ़ते हैं मरीन फोर्ड आर्क के अंदर, जहां पर ओडा सेंसेई का ये मैसेज आया था वन पीस की जो एंडिंग है वो पहले ही फिक्स है, कुछ भी हो जाए वो एंडिंग चेंज नहीं होने वाली। लेकिन मेन प्रॉब्लम ये सामने निकल कर के आएगा, वो जो चीजें बिखरी हुई है ना, अलग अलग कैरेक्टर्स अलग अलग स्टोरी से लेके ये सब यार अलग अलग जगह पे बिखरे हुए, उन सबको एक साथ लाने में एक तरह से ओडा सेंसेई ये कह रहे हैं कि उनको प्रॉब्लम फेस करना पड़ेगा। जहां तक देखा जाए जिस तरीके से वन पीस की स्टोरी अभी भी चल रही है तो मुझे लगता है ओडा सेंसेई को किसी तरीके की परेशानी नहीं आने वाली है। आगे बढ़ते हैं और फिशमैन आइलैंड आर्क की तरफ चलते हैं, जहां पर एंड एंड में ओडा सेंसेई का एक और मैसेज आया था फाइनल आर्क को लेके, जहां पर वो बात करते हुए नजर आते हैं कि उन्हें बिना रुके ड्राइंग करने में क्या चीज मोटिवेट करता है पता है, वो जो फाइनल आर्क में जो वॉर होगा जिसको वो ड्रॉ करेंगे उसके सामने मरीन फोर्ड भी बच्चा लगेगा। एंड ये वाला वो लाइन था जहां पर पूरे वन पीस वर्ल्ड को शॉक कर दिया था, क्योंकि उन लोगों ने एक तरह से बहुत बड़ा वॉर विटनेस किया था, जहाँ पर एक एम्परर लड़ा था मरीन से। एंड उस वॉर में भले जो कुछ भी रिज़ल्ट आया हो, पर वो एक बहुत बड़ा इंपैक्ट छोड़ के गया था। बिकॉज़ उस तरीके के वॉर आज से पहले मांगा कम्युनिटी के अंदर किसी ने देखी नहीं थी। ड्रेसरोजा आर्क के एंड एंड में किसी फैंस ने एसबीएस में ये पूछा था कि क्या वन पीस का एंडिंग किसी दूसरे टाइप से हो सकता है? जैसे यार अमूमन तुम सब बचपन में कार्टून वगैरह देखे होगे, जहाँ पर लोग जर्नी पे निकलते हैं, तुम्हारा फेवरेट कार्टून कैरेक्टर जर्नी में निकलता है ट्रेजर खोजने के लिए, और उसको यार बाद में बताया जाता है कि ये जो तुमने जर्नी किया, यही तुम्हारा खजाना था, तुमने दोस्तों के साथ जो इंजॉय किया, जो तुमने एडवेंचर किया, जो चीज़ें तुमने देखी, ये है तुम्हारा मेन ट्रेजर। बट ऐसा नहीं है, ओडा सेंसेई साफ़ तौर पे वहाँ पर ये बताते हुए नज़र आते हैं, मैंने डिसाइड कर रखा वन पीस का एंडिंग क्या होगा, और ये किसी तरीके का फ्रेंडशिप, गोल, डिटर्मिनेशन या फिर कोई लॉन्ग जर्नी टाइप, ये सारी चीज़ें नहीं होने वाली है। मैं उन सबको वो चीज़ देना चाहता हूँ जो वो डिजर्व करते हैं, मतलब उन्हें पक्का कुछ ना कुछ मिलेगा। देखो ये चीज़ एक ऐसी चीज़ है ना, इसको लेके लाखों थ्योरी बन सकती है, लेकिन क्या है वन पीस वो सिर्फ़ ओडा सेंसेई ही जानते हैं। आगे आते हैं होल केक आइलैंड आर्क के अंदर, जहाँ पर ओडा सेंसेई इस बार रिवील नहीं करते हैं, इस बार उनकी जो असिस्टेंट है ना वो रिवील करती है, जहाँ पर ये रिवील होता है कि उनके एडिटर को वन पीस का एंडिंग पता है, बिकॉज़ ओडा सेंसेई ने उनको सात घंटे तक समझाया था बिना रुके। सोच रहे हो कितनी बड़ी प्लानिंग करके रखा होगा ये राइटर ने, ऐसा नहीं वर्ल्ड का नंबर वन मांगा का है। प्लस उन्होंने ये भी रिवील किया है कि we have now reached a crucial point where the story began to reach its main points. In the coming period we will see the four emperors a lot. वैसे ये वाला जो लाइन था ये हमें अब देखने को भी मिल रहा है, जहां पर इससे पहले हमें एम्परर्स की कहानियां सुनाई जा रही थी, हमें फोर एम्परर्स बस बताए जा रहे थे कौन है, उनके बारे में हमें सुनने को ज्यादा मिलता था, एक्शन कम दिखता था। लेकिन अब अगर तुम देखो होल केक आइलैंड के बाद जब से kaido एक्शन में दिखा है उसके बाद से हमें एम्परर्स के पावर शो किए जा रहे हैं। फाइनल वाले पॉइंट की तरफ चलते हैं, जहां पर हम एगहेड आर्क की स्टार्टिंग या कहूं वानो आर्क जब एंड एंड हुआ था तो उस समय पे ओडा सेंसेई का एक तरह से मैसेज आया था और उन्होंने वहां पर बहुत बड़ा लाइन स्टेटमेंट के तौर पे दिया था, जहां पर वो कहते हैं कि the most important thing about the upcoming development of the One Piece story is the past. जहां पर इस लाइन से ही हमें पता चलता है कि हमें आने वाले टाइम पे वन पीस में बैक स्टोरीज ज्यादा देखने को मिलेंगे और यही चीज हमें एगहेड आइलैंड के अंदर नजर भी आता है। एंड यही वो लाइन था जो कि पहले ही यार हमें बता देता है कि आने वाले समय पे हमें बैक स्टोरीज ज्यादा दिखने वाले हैं, चाहे तो कुमा का बैक स्टोरी ले ले या फिर यार वेगापंक जिस तरीके से 800 साल पुराना इतिहास रिवील करता है। प्लस ऐसे ओडा सेंसेई के और भी बहुत सारे स्टेटमेंट है, क्या तुम सब चाहते हो मैं उनके ऊपर भी वीडियो बनाऊं तो यार कमेंट बॉक्स में बताओ। प्लस और भी कुछ पूछना है तो वो भी कमेंट बॉक्स में बताओ। वहीं अगर तुम्हें वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक मारना मत भूलना, अपनी राय कमेंट बॉक्स में देना मत भूलना, और अगर वीडियो ज्यादा ही पसंद आए तो शेयर भी कर देना। प्लस चैनल पे नए आए तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी ऑन कर देना। और हाँ, मुझे Instagram पे भी फॉलो करो यार। तो यार मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल के लिए बाय।